नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे संजीवनी बूटी की। संजीवनी बूटी का सीधा सा अर्थ एक ऐसी बूटी जो आपको हर रोग से बचा सके, आपको जवान और सुंदर बनाए रख सके। हमारे ग्रंथों के अनुसार भी ये बूटी बहुत ही दुर्लभ और बहुत ही ज़्यादा कारगर है। प्राचीन समय से ही ये औषधि के रूप में प्रयोग की जा रही है। यह स्वस्थ रक्षक है, सौंदर्यवर्धक भी है और हर तरह से रोग निवारक गुणों से भरपूर और भरी हुई है। यह आश्चर्यजनक औषधि 220 से भी ज़्यादा रोगों में बड़ी लाभकारी सिद्ध हुई है। यह बूटी शरीरगत दोषों व मल के उत्सर्जन के द्वारा शरीर को शुद्ध व सब धातुओं को पुष्ट करती है और एक जो जरूरी रसायन होता है हमारे शरीर के लिए उसका निर्माण करती है। एंटीबायोटिक बहुत ही ज़बरदस्त है और विषनाशक भी है। यह स्वस्थ कोशिकाओं निर्माण कर रोग प्रतिरोधक सिस्टम को एकदम मजबूत और पावरफुल करती है। आयुर्वेद के अनुसार ये वात, पित्त, कफ शामक है और हमारी जठराग्नि वर्धक यानी कि हमारी जो पाचन शक्ति है उसको बढ़ाती है, हमारे लीवर को एकदम फिट करती है, एकदम कोई कमी अगर उसमें है तो उसको दूर करती है। पूरी पुष्टिदायक और वीर्यवर्धक है और नेत्रों के लिए तो बड़ी गुणकारी है। यह हमारे लीवर के समस्त दोषों का निवारण कर उसकी कार्यप्रणाली को सशक्त करती है, एकदम परफेक्ट बनाती है। ये जड़ी बूटी है जिसका नाम है एलोवेरा। जी हाँ, इसको हम धृत कुमारी भी बोलते हैं और अपने देशी लैंग्वेज में इसे ग्वार पाठा भी कहा जाता है। जैसे त्वचा विकार है, पीलिया है, रक्त अल्पता है, कफजन्य ज्वर, जीर्ण ज्वर, हड्डी का बुखार, जीर्ण ज्वर यानी हड्डी का बुखार, खांसी, तिल्ली की वृद्धि हो जाना, किसी तरह का आंखों का रोग या स्त्री रोग यानी वोमेन्स डिसीज, बालों का झड़ना, जोड़ों का दर्द इत्यादि में यह बहुत ही उपयोगी है। पेट के पुराने रोग, चर्म रोग, गठिया एवं मधुमेह ये विशेष लाभप्रद है। ये आपको लेनी कैसे है उस पर आप ज़रा ध्यान दें। जो बच्चे हैं वो पाँच से पंद्रह मिलीलीटर ही लेंगे और जो बड़े हैं वो पंद्रह से पच्चीस मिलीलीटर लेंगे। लेकिन कब लेंगे? सुबह खाली पेट। जी हाँ, एक ही टाइम लीजिए, सुबह के टाइम खाली पेट, और इसी मात्रा में लीजिए। ये आपके लिए सभी दोषों को, समस्त दोषों को शमक करेगी, ख़त्म करेगी और आपको एक दीर्घायु देगी और वो भी स्वस्थ भरी। इसे एक स्वस्थ से भी ले सकता है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसे रोग में ही सेवन करें। अगर आप स्वस्थ में इसका सेवन करेंगे तो आपको रोग कभी होंगे ही नहीं।